ओम शांति। जनवरी के महीने में विशेष अव्यक्त स्मृतियों में रहते हुए हम अपनी स्थिति को अव्यक्त बनाने के लिए अलग-अलग प्रकार से पुरुषार्थ कर रहे हैं। तो हमारे पुरुषार्थ को और भी तीव्र करने के लिए आज हम हमारी परम आदरणीय जानकी दादी जी के अमृत वचन सुनेंगे। ये क्लास है 2006 का और टॉपिक है इन अंतिम घड़ियों में त्याग तपस्या वाली सेवा करो तो मनी, टाइम, एनर्जी सब बचेगा। इन अंतिम घड़ियों में त्याग तपस्या वाली सेवा करो तो मनी, टाइम, एनर्जी सब बचेगा। तो दादी जी कह रहे हैं त्याग वृत्ति से अनासक्त वृत्ति होती है और त्याग वृत्ति वैराग्य वृत्ति से होती है। त्याग वृत्ति से अनासक्त वृत्ति होती है और त्याग वृत्ति लाने के लिए चाहिए वैराग्य की वृत्ति। तो पहले है वैराग्य वृत्ति, फिर है त्याग वृत्ति और उसके बाद है अनासक्त वृत्ति। अनासक्त वृत्ति श्रेष्ठ वृत्ति, फिर उपराम वृत्ति। उस वृत्ति से वायुमंडल बनता है। ये स्टेप्स हैं। अनासक्त वृत्ति से उपराम वृत्ति, श्रेष्ठ वृत्ति और उस वृत्ति से फिर वायुमंडल बनेगा। तो दादी ने क्या स्टेप्स बताए? पहले बताया वैराग्य वृत्ति, फिर त्याग वृत्ति, फिर अनासक्त वृत्ति, फिर श्रेष्ठ वृत्ति, फिर उपराम वृत्ति और उस वृत्ति से फिर वायुमंडल बनेगा। जरा भी वैराग्य कम है, कोई हद के व्यक्ति वैभव से राग है, माना लगाव है, झुकाव है, आकर्षण है, तो न त्याग है न तपस्या है। सेवा भले है, लेकिन सेवा का भी फाउंडेशन क्या है? त्याग और तपस्या। जहां त्याग तपस्या नहीं, वो सेवा सेवा है ही नहीं। तो दादी कहती अगर कहीं भी वैराग्य में कमी है, हद के व्यक्ति वस्तु वैभव में कहीं भी राग है, लगाव है, तो वहां त्याग तपस्या नहीं। अंत समय साक्षात्कार किसका होगा? सेवा का साक्षात्कार होगा या त्याग और तपस्या का साक्षात्कार होगा? दादी पूछ रही है किसका होगा? त्याग तपस्या मूर्ति का ही होगा। भक्ति में पहले लाइट आती है तब साक्षात्कार होता है। लाइट पहले देह से अलग कर देती है और फिर साक्षात्कार होता है। एक भाई बहुत भक्त था, उसने न भजन गाया न पूजा पाठ की, पर शक्ल पे चमक थी।
पूजा पाठ भक्ति नहीं करता था, लेकिन शक्ल पर उसकी बहुत चमक थी। वह मेरे बाप समान था। दादी बता रही है अनुभव। मैंने कहा, आपने भजन भी नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, तो आपने क्या किया? आपका चेहरा ऐसा कैसे चमक रहा है? तो कहा, मैं सुबह को उठकर विष्णु का ध्यान करता हूँ। भक्ति हो तो ऐसी, न हवन न पाठ न पूजा, कुछ नहीं किया, लेकिन सच्चे दिल से अपने आराध्य को अगर याद किया तो वो सच्ची भक्ति की भी चमक उसके चेहरे पर आ गई। तो ऐसे ऐसे भक्त हैं। तो बाबा कहते हैं आप तो ज्ञानी योगी बच्चे हो, आपका चेहरा कितना चमकना चाहिए। बाबा ने आज बहुत अच्छी शिक्षा दी है। बाबा शिक्षा, समझानी, सावधानी हर मुरली में देता है। कोई मुरली ऐसी नहीं होती जिसमें शिक्षा, सावधानी, समझानी ना हो। ऐसी मुरली कोई नहीं है। बाबा की कई बातें दृश्य रूप में सामने आती है। बच्चे तुम ये नहीं कर सकती हो? जी बाबा। दादी के सामने बाबा के जो चरित्र हैं वो आंखों के सामने आते रहते हैं। दादी सदा बाबा की हर बात को कहती थी, जी बाबा। बाबा साधारणता में नहीं ले आना चाहता है, महान आत्मा बनाना चाहता है। बाबा के पहले पहले बोल हैं, सी फादर फॉलो फादर। सारे यज्ञ की हिस्ट्री में एक क्षण पल भी निष्फल होने नहीं दिया है। सी फादर और फॉलो फादर किया है। बाबा ने कहा लाइट रहो, माइट खींचते रहो तो ऑटोमेटिक फरिश्ता रूप नजर आएगा। अपने को फीलिंग आएगी, धरती पर पांव नहीं है, उड़ती कला है। चढ़ती कला का समय पूरा हुआ। अब जो समय है वो उड़ती कला का समय है, चढ़ती कला का समय पूरा। चढ़ती कला में थकावट होती है तो थोड़ा रुक जाते हैं। ये भी अपनी स्थिति में और चार्ट में देखें, थोड़ी भी थकावट मन में हुई सो तन पर आई। मन का प्रभाव सीधा तन पर दिखाई देगा। मन थका हुआ है तो तन तुरंत थका हुआ लगेगा। दादी कहती है मन में थोड़ा भी थकावट है तो तन भी होता है। मन में क्यों आई? कई प्रकार के संकल्पों से आई। अभी बाबा बोले व्यर्थ संकल्पों को खत्म करो। व्यर्थ संकल्प हमको क्यों आए? संकल्प से सेवा हो रही है। संकल्प ऐसे हो जो स्व और सेवा दोनों इकट्ठे हो जाएं।
संकल्प में स्व, स्व में बाबा है, उसमें सेवा समाई हुई है। इतना ध्यान अपने ऊपर रखेंगे तो बाबा साथी बनकर साक्षी होकर प्ले करने में मदद करेगा। जब हमारे संकल्पों में बाबा है तो फिर बाबा हमारा साथी बनता है और साक्षी होकर ये ड्रामा प्ले करने में मदद करता है। याद करने की मेहनत नहीं है, पर बाबा के साथ का अनुभव औरों को सुख देता है। मेरे में जो कमी कमजोरी है वो मर्ज हो जाए, जो मेरा साथी है वही दिखाई दे। दूसरों को मेरे से बाबा दिखाई दे, ना कि मेरे में ये है वो है कमी कमजोरी, नहीं, बस बाबा दिखाई दे। कुछ भी हो, ये किसने कहा? भले इसने भी कहा तो भी तुम्हारा भला हो जाएगा। मेरा बाबा कल्याणकारी है, हमारे को क्या करने का है? जैसे किसके अवगुण पर नफरत आती है, ऐसे अपने अवगुण पर नफरत करो। जिसको नफरत आई वह बड़ा अवगुण है। देखा गया है घृणा दृष्टि जरा भी किसके लिए भी है। मेरी दृष्टि में घृणा है तो दया दुआ दृष्टि बदल गई। दया और दुआ दृष्टि सदा रहे जैसे मेरे बाबा की है। दया और दुआ दृष्टि से हमारी पालना हुई है। कभी बाबा ने मम्मा ने घृणा नहीं रखी, सदा रहम भाव रखा, दया भाव रखा। कैसा भी हो हमको कहेगा बच्ची संग की संभाल करो, संग अच्छा रखेंगे तो तुम्हारा भला है। हम किसके संग में रहें तो दूसरे को भी बाप के संग का रंग लग जाए। जिसके भी संग में हम हैं उनका संग हमको ना लगे, लेकिन हमारे संग से उनको बाबा का रंग लग जाए। बाबा से जो चार रूप दिखाई देते हैं, एक मेरा साकार बाबा, उसने एडॉप्ट किया, गोद बिठाया, फिर सामने बैठकर पढ़ाया। आज दिन तक बचपन नहीं भूला है। बचपन के दिन भुला नहीं देना। बचपन का दिन भूला माना सिर दर्द। बच्चे क्या रहते हैं, एकदम लाइट माइंड, हल्के फुल्के, सदा खेलते खुश रहते हैं। दादी कहते बचपन भूला माना सिर दर्द। हमको क्या करना है, बच्चे हैं बाबा के तो बाबा शक्ल से दिखाई देता है। पढ़ने के समय आंख खोलकर सामने बैठकर पढ़ो। तुम गुलाब का फूल बच्चा हो ना, बाबा माली है, कोई कांटा ना हो। साकार में शिव बाबा बैठकर हमको पढ़ाए, फिर क्या बन रहा है वह अपनी स्थिति से दिखा रहा है।
बाबा को कभी देहधारी रूप से नहीं देखा, सदा व्यक्त चमकता हुआ सामने देखा है। हड्डियां है नहीं, दधीची ऋषि बन हड्डियां दे दी। तो जैसे लाइट का हाँ फरिश्ता स्वरूप ही दिखाई दिया। सेवा दिल से की है। और चौथा भविष्य कृष्ण भी दिखाई पड़ता, फिर नारायण स्वरूप का नशा सदा देखा। ऐसे बाबा को चारों रूप से देखते बाबा के पास रहे हैं। इतनी हमें विदेही बनाने की, देह अभिमान छुड़ाने की मेहनत की है। बाबा ने खुद बनकर फिर अपने को बनाया। हम बच्चों के सामने ब्रह्मा बाबा एग्जाम्पल बने, तो ऐसी मेहनत बाबा ने की। फिर सारा प्यार जो भर दिया वो अंतिम जन्म तक भूले नहीं है। इस साकार के साथ तुम चौरासी जन्म पाठ बजाओ। वह कहता मैं सुख दुख में नहीं आऊंगा, है ना। शिव बाबा तो नहीं आएगा, ब्रह्मा बाबा हमारे साथ रहेगा। अच्छा है, हमने कभी दुखी होकर भगवान को याद नहीं किया। इन अंतिम घड़ियों में त्याग तपस्या वाली सेवा करो, इसमें मनी, टाइम, एनर्जी सब बचेगा। जो बाबा ने आदि से कराया है वही हम करेंगे। टाइम, मनी सब सफल हो। हमारी एनर्जी ऐसी हो जो कम से कम अपने आप को तो संभाल सके, अपनी स्थिति को तो संभाल सके, साथियों को तो दे सके, कोई सामने आए तो मुस्कुरा तो सके। कैसी एनर्जी होनी चाहिए? देखो दादी क्या कह रही है, अपने आप को संभाल सके, अपनी स्थिति को संभाल सके, साथियों को दे सके और कोई सामने आए तो मुस्कुरा सके। मुरझाए हुए रहेंगे, मुस्कुराएंगे नहीं तो सेवा क्या करेंगे? जो बहुत काल का होगा वह अंत काल में सबको नजर आएगा। अभी मेरे अंदर क्या है वह पता नहीं पड़ता है, अंत काल का सबको पता पड़ जाता है। तो ये अपने आप को ध्यान रखना है। अभी हम कितना भी अपने आप को चला लें, बचा लें, लेकिन अंत घड़ी का तो सबको रिजल्ट पता पड़ना ही है। तो ये स्मृति में रखकर हम पुरुषार्थ करें कि हमें किसी को दिखाने के लिए नहीं करना है, लेकिन अपनी स्थिति को मजबूत बनाना है ताकि हमारी अंत घड़ी श्रेष्ठ हो, रिजल्ट ऊंचे ते ऊंचा निकले, ये ध्यान रखना है। अच्छा, ओम शांति।